नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे vaibhav gehlot को ED के द्वारा समन भेजा गया था और vaibhav gehlot जो हैं वो ED दफ्तर पहुंच चुके हैं। बता दें कि कई घंटों से उनसे पूछताछ ED की टीम कर रही है। ऐसे में ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से कई घंटे बीत चुके हैं और लगातार vaibhav gehlot जो हैं ED के दफ्तर में ही मौजूद हैं और उनसे जिस तरीके से पूछताछ हो रही है, तो क्या ED के हाथ पक्के सबूत लगे हैं जिसकी वजह से करीब एक दो घंटे से भी ज्यादा का समय बीत चुका है और अभी भी vaibhav gehlot जो है वो ED दफ्तर में मौजूद हैं। ED की टीम बाकायदा उनसे पूछताछ कर रही है। बता दें कि ये पूरा का पूरा मामला जो है वो फेमा मामले से जुड़ा हुआ है और इसी मामले को लेकर के ED ने पहले समन जारी किया था, जिसको खुद राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने बाकायदा अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के जरिए पोस्ट करके इसकी बात शेयर की थी और कहा था कि मेरे बेटे को ED ने समन जारी किया है, जिसके बाद से ही लगातार राजनीति जो है गरमाई हुई है।
नहीं, ED का जो समन आया था वो फेमा के तहत आया था और मैंने उनको कहा है कि फेमा से हमारा कोई वास्ता नहीं है, कोई फॉरेन ट्रांजैक्शन हुई नहीं है। तो पहली बात तो ये नोटिस ही जो आया है ये फेमा के तहत आया है। फेमा का हमारा कोई ट्रांजैक्शन मेरा या मेरे परिवार का कोई है नहीं।
वैभव जी, आपको लगता है ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड केस है, इलेक्शन चल रहा है, आप बिजी होंगे इस टाइम, आपके फादर वहाँ सीएम है, आप एक्टिव नेता हैं, जानबूझ के आपको परेशान किया जा रहा है?
बिल्कुल, जिस तरीके से बहुत कम समय दिया गया, केवल डेढ़ दिन का समय देके वापस कहा गया। जब मैंने टाइम मांगा भी पंद्रह दिन का, केवल डेढ़ दिन का समय दिया और उस हिसाब से मुझे लगता है कि टाइम और मिलना चाहिए था, मगर ये लोग टाइम नहीं दिया इन्होंने।
नेक्स्ट ही अगर ये बुलाते हैं तो आप इलेक्शन के बाद के टाइम की मांग करेंगे, क्योंकि आप बिजी रहते हैं इस दौरान बहुत।
बिल्कुल, हम तो अपनी बात रखेंगे, बाकी let's say भी एक घंटे बाद वापस बुलाए।
लगातार Congress जो है वो आरोप लगा रही है कि ये पूरा का पूरा जो कार्रवाई हो रहा है, फिर चाहे वो ED की छापेमारी हो राजस्थान में, जिस तरीके से देखने को मिला कि Congress के अध्यक्ष जो है राजस्थान के Govind Singh Dotasra, इसी के साथ ही उनके रिश्तेदारों करीबियों के यहाँ, और अब राजस्थान के सीएम के बेटे के यहाँ ही ED का समन चला जाता है। इस पूरे मामले को लेकर के कहीं ना कहीं Congress बौखलाई है। Congress का ये कहना है कि ये पूरा मामला जो है राजनीति से प्रेरित है। आपको बता दें कि आज vaibhav gehlot ED के दफ्तर में पेश हुए हैं, लेकिन ठीक एक दिन इससे पहले यानी कि 29 अक्टूबर को अचानक से अशोक गहलोत और Govind Singh Dotasra जो हैं वो दिल्ली के लिए रवाना हो जाते हैं और इस चीज को लेकर के भी आ, कई सारी अटकलें लगाई जा रही थी कि आखिर अशोक गहलोत जो हैं इतनी जल्दी दिल्ली क्यों रवाना हो गए, अचानक से दिल्ली क्यों आ गए। इस चीजों को लेकर के भी तमाम तरीके के कयास लगाए जा रहे थे। आपको बता दें कि पूछताछ के लिए सोमवार को ही दिल्ली की ED ने बाकायदा ये कहा था कि vaibhav gehlot को हाजिर होना होगा, यानी कि 30 अक्टूबर। आपको बता दें कि ED ने वैभव को फेमा के प्रावधानों के तहत समन जारी कर उन्हें एपीजे अब्दुल कलाम रोड पर स्थित ED कार्यालय पेश होने को कहा था। बता दें कि विधानसभा चुनावों के बीच vaibhav gehlot को ED की ओर से भेजे गए समन के बाद से ही राजस्थान में राजनीति काफी ज्यादा गरमाई हुई है। इस समन का संबंध राजस्थान स्थित आतिथ्य क्षेत्र से जुड़े समूह टाइटन होटल्स एवं resorts private limited, Vartha enterprises private limited और इसके निदेशकों एवं प्रमोटर शिवशंकर शर्मा, रतनकांत शर्मा और अन्य के खिलाफ ED द्वारा हाल ही में मारे गए छापों से है। बता दें कि एजेंसी ने अगस्त में तीन दिनों तक जयपुर, उदयपुर, मुंबई और दिल्ली में समूह और उसके प्रमोटर से जुड़े परिसरों पर छापेमारी की थी। आपको बता दें कि vaibhav gehlot के साथ रतनकांत शर्मा के संबंध ED की जांच के दायरे में है। साथ ही वैभव से फेमा के तहत पूछताछ के लिए जाने और उनका बयान दर्ज किए जाने की भी संभावनाएं जताई जा रही हैं। बता दें कि रतनकांत शर्मा कार किराए पर देने वाली एक कंपनी में vaibhav gehlot के कारोबारी साझेदार हैं और अशोक गहलोत और Congress ने प्रवर्तन निदेशालय के इस कदम को राजनीति से प्रेरित बता दिया है। आपको बता दें कि जब 26 अक्टूबर को ED ने समन जारी किया था vaibhav gehlot को, तब vaibhav gehlot ने छापेमारी और इस समन की टाइमिंग पर सवाल उठा दिया था। उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा था कि मुझे समन मिला है, 12 से 13 साल पहले भी ऐसे ही आरोप लगे थे और हमने उसका जवाब दिया था। अब फिर से ED आ गई है। राजस्थान के लोग समझते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। जब राज्य में आचार संहिता लागू होती है तभी इस तरीके से ED के छापे क्यों पड़ते हैं। सुनिए vaibhav gehlot ने तब क्या कहा था।
समन आया है और ये मामला तो 12 साल पहले, 13 साल पहले भी यही आरोप लगाए गए थे, तब भी हम लोगों ने इसका जवाब दे दिया। अब 12-13 साल बाद फिर इन्हीं बातों को लेके ED वापस आया है। तो प्रदेश की जनता समझती है कि क्यों चुनाव में जब आचार संहिता हो गई तभी इनको याद क्यों आ रही है सब।
सर डोटासरा जी के भी छापे मारे गए ED के पेपर लीक को लेकर।
हाँ, वो मुझे जब मैं जयपुर से रवाना हो रहा था तब मालूम पड़ा था।
अरे यार।
सभी लोग बैठे रहेंगे। हमारे आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष जी के निवास स्थान पर भी ED के छापे पड़े।
इसी के साथ ही फिर चाहे वो अशोक गहलोत हों या फिर Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे हों, बार-बार इस पूरे मामले को राजनीति से प्रेरित बता रहे हैं और उनका कहना यह है कि राजस्थान में चुनाव होने वाला है और BJP ये चाहती है कि राजस्थान में गहलोत को कमजोर किया जा सके, Congress के कार्यकर्ताओं और उनके समर्थकों का मनोबल तोड़ा जा सके, जिसकी वजह से ये तमाम कार्रवाई हो रही है। फिर चाहे वो vaibhav gehlot को समन जारी करना हो या फिर Congress के जो राजस्थान अध्यक्ष हैं डोटासरा, उनके आवास पर छापेमारी हो। अब ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर फेमा से जुड़ा ये मामला है क्या, जिसकी वजह से vaibhav gehlot को ED ने समन जारी किया और आज vaibhav gehlot जो है वो ED के दफ्तर पेश हुए हैं। दरअसल इस समन का संबंध Triton hotels and resorts private limited, Wardha enterprises private limited और इसके निदेशकों एवं प्रमोटर शिवशंकर शर्मा, रतन कांत शर्मा और अन्य के खिलाफ ED द्वारा हाल में मारे गए छापों से है। बता दें कि एजेंसी ने अगस्त और सितंबर में तीन दिनों तक जयपुर, उदयपुर, मुंबई और दिल्ली में समूह और उसके प्रमोटर से जुड़े परिसरों पर छापेमारी की थी। इस छापेमारी के बाद ED ने एक दशमलव सत्ताईस करोड़ रुपए की आय के स्रोत से अधिक नकदी जब्त की थी। बताया जा रहा है कि vaibhav gehlot के साथ रतनकांत शर्मा के संबंध ED की जांच के दायरे में है और वैभव से फेमा के तहत पूछताछ किए जाने और उसके बयान दर्ज किए जाने की संभावना है। उल्लेखनीय है कि vaibhav gehlot राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के चेयरमैन भी हैं और वैभव ने गत लोकसभा चुनाव में Congress के टिकट पर जोधपुर से लोकसभा का चुनाव भी लड़ा था। वैभव को BJP प्रत्याशी गजेंद्र सिंह शेखावत ने करारी शिकस्त दी थी। बता दें कि शेखावत वर्तमान में केंद्र की Modi सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं। शेखावत और अशोक गहलोत के बीच भी मानहानि के केस को लेकर दिल्ली की कोर्ट में केस चल रहा है। आपको बता दें कि शेखावत और अशोक गहलोत के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर अक्सर चलता रहता है, लेकिन बात अगर हम अशोक गहलोत के बेटे vaibhav gehlot की करें तो जाहिर तौर पर कहा यह जा रहा है कि जिस तरीके से उनके बेटे जो हैं पिछले एक घंटे से लगातार ED दफ्तर में मौजूद हैं, उनसे जो पूछताछ की जा रही है, तो ऐसे में कहा यह जा रहा है कि क्या ED जो है आगे सख्त एक्शन लेने वाली है, क्योंकि लगातार भ्रष्टाचार के मामले में, फेमा से जुड़े मामले को लेकर के, मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में लेकर के जांच एजेंसियां लगातार सख्त मोड में नजर आ रही है। जांच एजेंसियों ने कई स्थलों पर छापेमारी भी की है इन्हीं करप्शन के आरोपों को लेकर के, फिर चाहे वो राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो या फिर पश्चिम बंगाल हो, कई सारे ऐसे स्टेट है जहां पर बाकायदा सेंट्रल एजेंसियां अपनी कार्रवाई कर रही है और इन कार्रवाई के तहत कई सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इनमें से ज्यादातर लोग जो है वो विपक्षी दलों के नेता हैं। ऐसे में बार-बार विपक्षी दल के नेता ये आरोप लगा रहे हैं कि केंद्र सरकार जो है जानबूझ करके जांच एजेंसियों का प्रयोग कर रही है और उनके नेताओं की गिरफ्तारी करवा रही है, उन पर झूठे आरोप लगा रही है। लेकिन अगर हम मौजूदा चीजों को देखें तो कहीं ना कहीं ऐसे सबूत और ऐसे साक्ष्य भी मिल रहे हैं जिससे कि ये नेता ऐसे करप्शन के मामले में जुड़े पाए जा रहे हैं। हाल ही में अगर हम दिल्ली की बात करें, दिल्ली शराब घोटाला मामले को लेकर के, तो दिल्ली में भी arvind kejriwal यही कहते हैं कि उनकी पार्टी पर और उनके पार्टी के नेताओं पर यह आरोप जानबूझ करके लगाया जा रहा है, उनके नेताओं को फंसाया जा रहा है, क्योंकि वो तो कट्टर ईमानदार हैं और कट्टर ईमानदारी वाली राजनीति करते हैं। लेकिन आज जब कोर्ट ने एक बार फिर से मनीष सिसोदिया को बड़ा झटका दे दिया, तो ऐसे में सवाल arvind kejriwal की कट्टर ईमानदारी और उनकी कट्टर ईमानदारी वाली राजनीति पर भी बहुत बड़ा उठता है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।